Hello friends, welcome you all to my YouTube channel. दोस्तों, चैनल को Subscribe करें और Subscribe बटन के सामने जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आप कोई भी अपडेट्स ना मिस करें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक रशियन राइटर Anton Chekov की शॉर्ट स्टोरी सीखेंगे जिसका नाम है The Avenger. दोस्तों, एवेंजर का मतलब होता है एक ऐसा व्यक्ति जो बदला लेने वाला है, यानी कि ये जो वर्ब है वर्ब एवेंज है और एवेंज से नाउन एवेंजर हुआ है। एवेंज मीन्स टू रिवेंज, बदला लेना। तो एवेंजर यानी कि बदला लेने वाला व्यक्ति। इस स्टोरी के जो राइटर है वो है Anton Chekov. Anton Chekov एक रशियन ड्रामेटिस्ट और शॉर्ट स्टोरी राइटर है। इन्होंने कुछ ड्रामास और शॉर्ट स्टोरीज लिखी है। इनके जो टॉपिक्स होते हैं वो टॉपिक्स अक्सर रशियन ऑर्डिनरी लोग जो होते हैं, ये ऑर्डिनरी लोगों के जीवन पर इनकी कथाएं जो है वो बेस्ट होती है। इनके ड्रामास भी, इसमें भी वही कैरेक्टर्स होते हैं जो कि ऑर्डिनरी रशियंस है, लेकिन जो सर्कमस्टेंसेस है, लेकिन जो परिस्थितियां हैं वो कैसी होती है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परिस्थितियों में जब ऑर्डिनरी रशियन लोग आते हैं तो वो कैसे बिहेव करते हैं, ये उनके स्टोरीज के सब्जेक्ट्स होते हैं, थीम्स होती है। इनके जो फेमस शॉर्ट स्टोरीज है इसमें ward number six, neighbours, the black monk और द मर्डर, ये कुछ प्रमुख फेमस शॉर्ट स्टोरीज है। अभी इस स्टोरी में भी हमें ये देखना है कि एक ऑर्डिनरी रशियन व्यक्ति कैसे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंस यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परिस्थिति उसके सामने आ जाती है, उसके लाइफ में आ जाती है, और वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी परिस्थिति को कैसे डील करता है, कैसे हैंडल करता है। यही थीम इस स्टोरी की है जिसका नाम है The Avenger. ये जो स्टोरी है ये स्टोरी एक पति की स्टोरी है और एक पति की वेदना, एक पति की व्यथा की स्टोरी है। और वो क्या वेदना होती है, वो क्या व्यथा होती है, हम स्टोरी में समझेंगे। और वो जो पति होता है उसके मन में बदला लेने के विचार चल रहे होते हैं, तो वो क्यों बदला लेना चाहता है, वो बदला लेता है या नहीं, ये हम इस स्टोरी में देखेंगे। और फिर जैसे ही आप ये स्टोरी पढ़ते हैं, अगर आपने स्टोरी पढ़ी है तो आपको भी समझ में आया होगा कि जैसे ही हम ये स्टोरी पढ़ते हैं तो सस्पेंस बिल्डअप होता है। और जब मैं आपको ये स्टोरी एनालाइज करूंगा तो आपको भी ऐसे लगेगा कि एट the end क्या होता है, अंत में इस स्टोरी में क्या होता है, वो पति बदला लेता है या नहीं। तो ऐसे सस्पेंस बना रहता है अंत तक इस स्टोरी में। इस स्टोरी में मेन कैरेक्टर है फेडोर सिगेव, और जैसे ही स्टोरी शुरू होती है तो हमें पता चलता है कि फेडोर सिगेव ने एक डिसीजन लिया है बदला लेने का, और वो किस बात का बदला लेना चाहता है, वो बात क्या है। तो उसको एक दिन पता चलता है कि उसकी बीवी अनफेथफुल है, उसके साथ डिसलॉयल है, उसका किसी व्यक्ति के साथ एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा है और वो ऐसे डिसाइड करता है कि वो इस बात का बदला लेगा। वो कैसे बदला लेगा? तो वो उसकी बीवी का कत्ल करेगा, उसके बीवी के प्रेमी का कत्ल करेगा और उसके बाद वो खुदकुशी करेगा, ऐसे डिसाइड करता है। इसलिए उसको रिवॉल्वर चाहिए होती है, पिस्तौल चाहिए होती है। तो एक दुकान होता है जिसका नाम है श्मुक्स एंड कंपनी। तो ये जो शॉप है ये सभी टाइप्स के वेपन्स बेचने का काम करती है। तो वो वहां चला जाता है। उसको तो पहले कुछ अनुभव नहीं होता, उसने कभी पिस्तौल चलाई नहीं होती है, किसी को मारा नहीं होता है, क्योंकि वो एक कॉमन मैन है। और जब वो उस दुकान में चला जाता है तो उसके मन में बहुत सारे विचार चलते हैं और वो विचार क्या होते हैं तो वो उसके मन ही मन में ऐसे इमेजिन करता है कि वो उसकी बीवी को कैसे मारेगा। जब वो उसकी बीवी को मारेगा तो उसके जो रिश्तेदार हैं उन लोगों को पता चलेगा, आजू बाजू वाले लोगों को पता चलेगा, पुलिस आएगी, पुलिस इंक्वायरी करेगी, उसके बाद न्यूज़पेपर में भी कुछ न्यूज़ आएंगी, उसके बाद न्यूज़पेपर में एडिटोरियल्स लिखे जाएंगे कि कैसे अभी फैमिली लाइफ जो है वो डिस्टर्ब हो रहा है। तो बहुत सारे विचार इसके मन में ऐसे चलते रहते हैं। तो इस story में हमें ये देखना है कि फेडोर सिगेव जब वो शॉप में जाता है तो वो पिस्तौल खरीदने जाता है और दूसरी एक बात है कि उसके मन में बहुत सारे विचार चलते हैं। तो ये शॉप में है और वो उसको पिस्तौल चाहिए इसलिए गया है और उसके मन में विचार है। ये दोनों बातें पूरे story में हमें देखनी है। तो वहां जो एक व्यक्ति होता है जिसको हम शॉपमन या फिर सेल्समैन भी कह सकते हो, तो वो फेडोर सिगेव को अलग अलग टाइप्स के पिस्तौल या फिर रिवॉल्वर्स दिखाता है। अभी ये जो शॉपमन है ये बहुत ही एनर्जेटिक, एंथुजियास्टिक ऐसा आदमी है और वो हर वक्त हंसता है, वो थकता नहीं और एक के बाद एक, एक के बाद एक उसको अंत तक ये क्या करता है कि डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिस्तौल्स या फिर रिवॉल्वर्स दिखाता है। ओके, एक बहुत ही स्किल्ड टाइप शॉपमन है, सेल्समैन है। आप कह सकते हो कि आइडियल सेल्समैन कैसा होना चाहिए, तो इस सेल्समैन के जैसा, इस शॉपमैन के जैसा। और सबसे पहले तो वो एक रिवॉल्वर दिखाता है जो कि स्मिथ वेसन कंपनी की होती है। अभी ये जो रिवॉल्वर है ये शॉपमैन कहता है कि ये सबसे लेटेस्ट रिवॉल्वर है, इनके शॉप में जो न्यूएस्ट रिवॉल्वर है, अभी अभी आई हुई रिवॉल्वर है और इसकी जो क्राफ्ट्समैनशिप है वो भी बहुत अच्छी है। ऐसे पूरे वो रिवॉल्वर फेडोर सिगेव को दिखाता है और वो कहता है कि हम अक्सर ऐसे जो रिवॉल्वर है वो डजन्स में बिकते हैं और बहुत सारे लोग हमसे ये रिवॉल्वर लेके जाते हैं। कोई चोरों को मारने लेके जाता है तो कोई ये जो भेड़िए होते हैं इनसे बचने के लिए लेके जाता है, तो कोई ऐसे किसी व्यक्ति को मारने के लिए लेके जाता है, तो कोई खुदकुशी करने के लिए भी लेके जाता है। तो ये जो स्मिथ वेसन रिवॉल्वर है ये सबसे बेस्ट रिवॉल्वर है हमारे शॉप में, ऐसे कहता है। तो फेडोर उसको पूछता है कि उसकी कीमत क्या है, तो वो सेल्समैन बोलता है कि उसकी कीमत है 45 रूबल्स। रूबल्स वहां की करेंसी है। तो फेडोर सिगेव कहता है कि ये बहुत ही महंगी रिवॉल्वर है। तो शॉपमैन कहता है कि चलो ठीक है, मैं तुम्हें कुछ अन्य रिवॉल्वर्स दिखाता हूं। वो सेल्समैन फेडोर सिगेव को दूसरी पिस्तौल दिखाता है जो कि फ्रांस में बनी हुई है और जिसकी कीमत है 18 रूबल्स। अभी वो सेल्समैन कहता है कि देखो ये जो पिस्तौल है ये बहुत ही सस्ती है as compare to the Smith Wesson, आप ये ले सकते हो। लेकिन सेल्समैन कहता है कि ये जो पिस्तौल है ये सिर्फ मिडिल क्लास के लोग और कुछ पागल औरतें यूज करती है। ये जो पिस्तौल है ये खुदकुशी करने के लिए भी अच्छी नहीं है, किसी को डराने धमकाने के लिए भी अच्छी नहीं है। और जो असभ्य समाज है, जो लोअर क्लास के लोग हैं, सिर्फ वही लोग ये पिस्तौल यूज करते हैं। लेकिन लेकिन जो सभ्य समाज के लोग हैं, जो हायर क्लास पीपल है, वो ये पिस्तौल नहीं लेते, वो सिर्फ स्मिथ वेसन ही लेते हैं। तो इस पर फेडोर सिगेव कहता है कि देखो मुझे किसी को मारना नहीं है और ना तो मुझे खुदकुशी करनी है, मुझे सिर्फ पिस्तौल चाहिए कि चोरों को डराने के लिए। तो फिर इस पर इस पर आ, सेल्समैन कहता है कि देखो अगर तुम्हें सिर्फ चोरों को डराने के लिए पिस्तौल चाहिए तो मेरे पास ये मॉर्टिमर पिस्तौल है, या फिर इसको ड्यूलिंग पिस्तौल भी कह सकते हैं। इसकी जो आवाज है, इसकी आवाज बहुत स्ट्रांग है और चोर इससे डर जाएंगे, तो आप ये पिस्तौल ले सकते हो। जब ये मॉर्टिमर पिस्तौल सेल्समैन दिखाता है तो फेडोर सिगेव के मन में कुछ विचार चलते हैं। जैसा कि मैंने कहा कि हमें ये देखना है कि वो पिस्तौल खरीद रहा है और एट the same time बीच बीच में वो सोच रहा है कि वो उसकी बीवी को कैसे मारेगा, उसके बाद क्या होगा, उसके परिणाम क्या होंगे। तो यहाँ वो सोचता है कि जब वो उसकी बीवी को मारेगा, उसके पिस्तौल से गोली चलाएगा, तो बिल्कुल उसके बीवी के सिर में गोली लगेगी और वहां से खून बहेगा, वो खून कारपेट पर गिरेगा, वो खून फ्लोर पर गिरेगा और वो जो बदचलन औरत उसकी बीवी वो तड़पते तड़पते मर जाएगी। अब वो ये सोचता है कि उसने सबसे पहले तो ये सोचा था कि वो उसकी बीवी को मारेगा, उसके बीवी के प्रेमी को मारेगा और फिर खुदकुशी करेगा। लेकिन अब वो ये सोचता है कि नहीं, मुझे उसको नहीं मारना चाहिए, मेरी बीवी को नहीं मारना चाहिए, मैं सिर्फ उसके प्रेमी को, उसके आशिक को मारूंगा और मैं खुदकुशी कर लूंगा। वो ऐसा क्यों सोचता है? क्योंकि उसको लगता है कि अगर मैं खुदकुशी करूंगा, उसके प्रेमी को भी मारूंगा तो वो जिंदा रहेगी और उसको बहुत दुख होगा क्योंकि उसने उसके पति को और उसके प्रेमी को भी खोया होगा और वो बहुत रोएगी, उस, उसको पछतावा होगा कि मुझको ऐसा बिहेव नहीं करना चाहिए था। और लोग जो लोग भी ऐसी बातें करेंगे कि देखो ये कैसी औरत है कि इसका किसी व्यक्ति के साथ अफेयर था और इसके पति ने उसको मार दिया और इसके पति ने खुदकुशी की। तो ये जो लोग ऐसे बिल्कुल हेटफुल नजरों से उसकी तरफ देखेंगे और इसको जिंदगी भर जिल्लत भरी जिंदगी जीनी पड़ेगी। तो ये बात मैं ऐसे सोच रहा हूं, तो इसीलिए मुझे मेरी बीवी को नहीं मारना चाहिए। और वो इमेजिन करता है कि उसकी खुद की ऐसी फ्यूनरल यानी कि अंत्य यात्रा जा रही होगी और वहां उसकी फ्यूनर उसके फ्यूनरल में उसकी बीवी भी शामिल होगी, वो चल रही होंगी, उसकी आंखों से आंसू बह रहे होंगे और वो कहता है कि वो बिल्कुल वेजिटेबल नियोबी की तरह रोएगी। अभी ये नियोबी क्या है? नियोबी एक ग्रीक माइथोलॉजी में एक फिगर है, एक वुमन जिसके सात बेटे और सात बेटियां थी और एक युद्ध में सभी मारे जाते हैं। उसके आ, सात बेटे और सात बेटियां मारी जाती है और वो खुद भाग जाती है वहां से और एक माउंटेन पर, एक पर्वत पर जाकर वो पत्थर में चेंज हो जाती है। तो आज भी बारिश के दिनों में उस पत्थर से पानी बहता है क्योंकि वो लाइमस्टोन का पत्थर है। तो लोग कहते हैं कि देखो आज भी नियोबी कैसे रो रही है, तो बिल्कुल नियोबी की तरह ये भी रोएगी, इसीलिए मैं इसको नहीं मारने वाला, ऐसे अब ये सोचता है। तो हम ये देखेंगे कि उसका सबसे पहले वाला तो डिसीजन था कि वो उसकी बीवी को मारेगा, उसके बीवी के प्रेमी को मारेगा और वो खुदकुशी करेगा। अब ये सोच रहा है कि वो उसकी बीवी को नहीं मारेगा लेकिन उसके बीवी के प्रेमी को और खुदकुशी करेगा। ओके, तो ये उसने अब चेंज किया है। अब सेल्समैन एक सस्ती वाली रिवॉल्वर दिखाता है जिसकी कीमत है थर्टी रूबल्स और वो कहता है कि ये रिवॉल्वर सस्ती है क्योंकि अभी जो फॉरेन से माल आता है, जो गुड्स आता है, उस पर इंपोर्ट ड्यूटी लगती है और हमारी देश की करेंसी जो है उसका अब मूल्य घट रहा है। तो इन बातों को अगर देखा जाए तो ये रिवॉल्वर सस्ती है। और वो कहता है कि अब स्थिति ऐसी हो गई है कि सिर्फ अमीर लोग ही स्मिथ वेसन रिवॉल्वर खरीद सकते हैं और जो गरीब लोग हैं या फिर लोअर क्लास के लोग हैं उनको तो एक सस्ती वाली रिवॉल्वर से ही काम चलाना पड़ता है।
और ये जो रिवॉल्वर है रशिया में बनी हुई, इसको टुला मेक रिवॉल्वर भी कहा जा सकता है क्योंकि ये रशिया का जो टाउन है TULA टुला, इसमें बनी हुई है। लेकिन ये रिवॉल्वर कुछ अच्छी नहीं है, क्योंकि अगर आप इस रिवॉल्वर से अपनी बीवी पर गोली चलाओगे तो गोली खुद को ही लगेगी। तो जब सेल्समैन ये बातें बताता है फेडोर सिगेव को, तो उसके मन में कुछ विचार चल रहे होते हैं फेडोर सिगेव के। तो वो जो थॉट्स होते हैं वो थॉट्स क्या होते हैं, तो फेडोर ऐसे सोचता है कि जो बदला है उसका, तो वो बदला तभी पूरा होगा जब वो देखेगा कि उसका दुश्मन यानी कि उसकी पत्नी क्या फील कर रही है, कैसी उसकी सफरिंग है, उसकी क्या वेदना है। तो फेडोर सिगेव ऐसे अब सोचता है कि वो उसकी बीवी को नहीं मारेगा, सिर्फ उसके बीवी के प्रेमी को मारेगा और वो खुद खुद की अरेस्ट करवाएगा, यानी वो खुद पुलिस की तरफ जाएगा और कहेगा कि देखो मैंने कत्ल किया है मेरे बीवी के प्रेमी का, मुझे आप अरेस्ट कर लो। वो ऐसे क्यों सोचता है कि वो खुद को अरेस्ट करवाएगा? क्योंकि उसको लगता है कि अगर वो खुद को अरेस्ट करवाएगा तो फिर उसके बाद जो ट्रायल चलेगा यानी कि केस चलेगा कोर्ट में, तो उसके लिए वो एक अपॉर्चुनिटी होगी जिस जिसके जरिए वो लोगों को, जो समाज है उनको, और जूरी जो है, जूरी यानी ग्रुप ऑफ जजेस, तो वो उनको बता सकता है कि देखो ये कितनी बदचलन औरत है, इसका बिहेवियर कितना इमोरल है, इसका किसी व्यक्ति के साथ एक रिलेशन, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर चल रहा था। तो वही एक अपॉर्चुनिटी होगी लोगों को दिखाने की और जूरी को दिखाने की कि ये कितनी बदचलन औरत है। लेकिन उसको ऐसे भी लगता है कि वो खुदकुशी नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? इसका और एक रीजन है कि अगर इसने खुदकुशी की तो वो तो सक्सीड हो जाएगी, वो तो सक्सेसफुल हो जाएगी, क्योंकि वो बोल्ड है और वो झूठ बोलती है और झूठ बोल के वो उसके ऊपर जो इल्जाम है वो तो क्लियर करेगी और लोग तो इसको ही दोषी मानेंगे, इस पति को ही दोषी मानेंगे कि देखो इसने एक छोटे रीजन के लिए किसी को मारा और फिर इसने ही खुदकुशी की। तो ये सोचता है कि ये खुदकुशी नहीं करेगा। और फिर ऐसे भी ये सोचता है कि जब ट्रायल चलेगा, जब केस चलेगा, तो वहां जो प्रेस होगी, वहां जो पब्लिक होगी, इनकी सिंपथी भी इसको ही मिल जाएगी। तो उसकी अरेस्ट यही एक जरिया है लोगों को दिखाने का कि इसका बिहेवियर कितना इमोरल है, इसका बिहेवियर कितना गलत है। तो अब ये क्या सोच रहा है? अब ये सोच रहा है कि उसके बीवी के प्रेमी को वो मारेगा और उसके उसकी जो बीवी है उसको छोड़ेगा, उसको मारेगा नहीं और वो खुद की अरेस्ट करवाएगा। तो अभी ये ऐसे सोच रहा है।
सेल्समैन कुछ और रिवॉल्वर्स दिखाता है जो कि इंग्लैंड में बनी हुई है, और जब ये रिवॉल्वर दिखाता है तब बताता है कि कैसे स्मिथ वेसन रिवॉल्वर ही बेस्ट है। और इसके लिए वो एक story बताता है, एक्चुअली ये न्यूज़ है जो अखबार में आई हुई है। तो वो कहता है कि एक आर्मी ऑफिसर ने हमारे शॉप से स्मिथ वेसन रिवॉल्वर खरीदी और उसने उसके बीवी के प्रेमी पर गोली चलाई, फिर उस, उसके बॉडी से निकलकर वो गोली एक ब्रॉन्ज लैम्प को लगी, उसमें से निकलकर एक पियानो को लगी और पियानो से रिबाउंड होके एक स्पैनियल कुत्ते को लगी और उससे निकलकर उसके बीवी को लगी। तो है ना बहुत अच्छी बात। और हमारे शॉप का भी ये ऑनर है कि इतनी रिवॉल्वर हम, अच्छी रिवॉल्वर हम बेचते हैं। तो वो कहता है कि हालांकि वो आर्मी ऑफिसर अब जेल में बंद है, वो दोषी साबित होगा और उसको सजा होगी, उसको साइबेरिया भेज दिया जाएगा। साइबेरिया जहां जेल है, रशिया का एक प्रोविंस है, एक प्रांत है जहां जेल है, प्रिजन है, जहां अक्सर कैदियों को भेजा जाता है। ऐसा क्यों होगा? क्योंकि हमारे रशिया के जो लॉज है वो एंटीक्वेटेड यानी कि ओल्ड लॉज है, वो पुराने कायदे कानून है जो अभी बदलने चाहिए, ऐसा सेल्समैन सोचता है। और एक कहता है कि ऐसा क्यों होगा, क्यों उस आर्मी ऑफिसर को सजा होगी? क्योंकि जो जूरी है और जो जजेस है और जो पब्लिक प्रोसिक्यूटर है वो सभी मर्द है और इनमें एक वीकनेस होता है और वो वीकनेस होता है टेंथ कमांडमेंट ब्रेक करने का। तो बाइबल में दस कमांडमेंट बताई गई है, कमांडमेंट यानी कि आज्ञा जो कि अच्छा जीवन जीने के लिए एक आवश्यक है, ऐसा बाइबल में कहा है। तो दसवीं कमांडमेंट ऐसी है कि आप दूसरों की बीवी से प्यार ना करें। तो सभी मर्द में ये वीकनेस होता है और इसलिए वो ये कमांडमेंट ब्रेक करते हैं। ओके, तो जो जूरी है, जजेस है, वो ओवर पार्शियल होंगे। आ, किसके साथ वो पार्शियलिटी करेंगे? तो वो आर्मी ऑफिसर के बीवी का जो प्रेमी है तो उसकी तरफ उनकी सिंपैथी होगी और ये जो हस्बैंड है इसको वो जेल भेजेंगे, ऐसा होगा। तो वो सेल्समैन कहता है कि मुझे बहुत चिंता होती है जब मैं ये सोचता हूँ कि हमारे समाज में जो नैतिकता है वो कैसे कम हो रही है, मॉरल्स कैसे घट रहे हैं, लोग कैसे अच्छा जीना नहीं जी रहे। वो कहता है कि देखो अभी ऐसा है कि आ, ये किसी दूसरे की बीवी से प्यार करना कैसा है, मान लो किसी और की किताब पढ़ना या फिर किसी और की सिगार पीना, ये जैसा है बिल्कुल वैसा ही किसी और की बीवी बीवी से प्यार करना है। तो अगर ऐसा है तो ये जो लॉज है तो ये पुराने लॉज है, ये लॉज बदलने चाहिए। और ये सेल्समैन कहता है कि देखो हमारा जो बिजनेस है वो बिजनेस दिन ब दिन घटता जा रहा है, लोग ज्यादा पिस्तौल नहीं खरीद रहे। हालांकि इसका मतलब ये नहीं कि लोगों का फैमिली लाइफ बहुत अच्छा चल रहा है और कोई टेंथ कमांडमेंट ब्रेक नहीं कर रहा, कोई दूसरों की बीवी से प्यार नहीं कर रहा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
तो क्या है, तो ऐसा है कि जो हस्बैंड्स यानी कि पति है, उन्होंने उनका जो नसीब है तो उससे उन्होंने एडजस्ट किया है, रिकॉन्साइल किया है, और वो डरते हैं कि कोर्ट कचहरी वगैरह न जाए और जो सजा होगी, इसीलिए वो डरते हैं, इसीलिए वो उनकी बीवी के प्रेमी को नहीं मारते, नहीं किल करते, कत्ल करते। तो ये सेल्समैन के कुछ उसके थॉट से विचार है, ये फेडोर सिगेव को बता रहा है। जब सेल्समैन फेडोर को ये बता रहा होता है कि जो हस्बैंड है वो उनके बीवी के प्रेमी का जब कत्ल करते हैं तो उन पतियों को सजा होती है, ऐसा क्यों होता है, ये किसका दोष है? तो अंत में ये सेल्समैन कहता है कि ये दोष गवर्नमेंट का है, क्योंकि गवर्नमेंट के लॉज ऐसे हैं। तो फेडोर के मन में ऐसा विचार आता है कि किसी का कत्ल करके जेल जाना ये कुछ ठीक नहीं है, ये कुछ अच्छी बात नहीं, इसमें कुछ भी विजडम नहीं है। Okay, going to Sakhalin. Sakhalin एक प्रोविंस है जहां प्रिजन्स है, जहां कैदियों को रखा जाता है। तो फेडोर सिगेव अब ऐसा सोचता है कि वो किसी का भी कत्ल नहीं करेगा। सबसे पहले फेडोर सिगेव ने सोचा था कि वो उसके बीवी का कत्ल करेगा, उसके बाद उसके बीवी के प्रेमी का कत्ल करेगा और फिर वो खुदकुशी करेगा। अब वो ये सोचता है कि वो किसी का भी कत्ल नहीं करेगा, लेकिन उसको तो बदला लेना ही है। तो वो क्या करेगा, वो उसके बीवी के खिलाफ डिवोर्स प्रोसीडिंग्स शुरू करेगा, कोर्ट में डिवोर्स प्रोसीडिंग्स शुरू करेगा और इस डिवोर्स प्रोसीडिंग्स के जरिए वो कोर्ट में उसके बीवी का जो बिहेवियर है वो एक्सपोज करेगा और लोगों को बताने की कोशिश करेगा कि देखो इसका ऐसा अफेयर है, इसीलिए मैं डिवोर्स ले रहा हूं। तो ऐसे जब फेडोर सिगेव सोचता है तब फेडोर सिगेव को अब लगता है कि उसको पिस्तौल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब फेडोर सिगेव का डिसीजन हो गया है, उसको पिस्तौल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। सेल्समैन अभी भी बहुत एंथुजियास्टिक है, अभी भी बहुत एक्साइटेड है, उसके चेहरे पर हंसी है और एक के बाद एक वो रिवॉल्वर फेडोर सिगेव को दिखा रहा है। वो बिल्कुल भी थका नहीं है, हालांकि बहुत देर से वो रिवॉल्वर दिखा रहा है, लेकिन फिर भी वही जोश उसमें है। फेडोर सिगेव का तो अभी डिसीजन हुआ है, उसको तो अब पिस्तौल लेनी नहीं है। तो वो सोचता है, एक बार वो कहता भी है कि ठीक है मैं बाद में आऊंगा या फिर किसी को भेज दूंगा, और वो वो प्रयत्नपूर्वक सेल्समैन के चेहरे की तरफ देखना टालता है। लेकिन क्या होता है, उसको बहुत ही ऑकवर्ड फीलिंग महसूस होती है, क्योंकि इतनी देर से इस सेल्समैन ने पिस्तौल दिखाई है तो उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो कुछ खरीदे।
तो वो इधर उधर देखता है कि अब क्या खरीदा जाए, क्योंकि उसको कुछ तो सस्ती चीज खरीदनी है। तो वो इधर उधर देख रहा है कि तो उसको दिखता है कि दरवाजे के बाजू में एक जाली है, एक नेट है। तो वो पूछता है कि ये क्या है, ये किस लिए है? तो सेल्समैन बताता है कि ये एक नेट है और ये पंछी पकड़ने के लिए है। It is for catching quails, Q U A I L, a type of bird. तो वो कहता है कि इसकी प्राइस क्या है? तो सेल्समैन बताता है कि इसकी प्राइस है eight roubles. Net for catching quail is for eight roubles. तो फेडोर सिगेव कहता है कि ठीक है, मुझे ये नेट दे दो, और ये नेट एट रूबल्स देकर फेडोर सिगेव लेता है और वहां से चला जाता है। तो दोस्तों, फेडोर सिगेव ने बदला नहीं लिया जैसा उसने सोचा था। तो उसने सोचा था कि वो कत्ल करेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं किया। हालांकि ये जो टॉपिक है ये बहुत ही सीरियस टॉपिक है, लेकिन जिस तरीके से Anton Chekov ने इसको प्रेजेंट किया गया है वो बहुत ही फनी है, वो बहुत ही ह्यूमरस है। और एक बात की हमें शुरू से लगता है अंत तक कि अब आगे क्या होगा, आगे क्या होगा, या फेडोर सिगेव पिस्तौल खरीदेगा और फिर जाकर किसी का कत्ल करेगा, हम ये सोचते हैं, हम ये सोचते हैं। तो इस story में इस story में दो प्रमुख बातें हैं। एक तो कि वो रिवॉल्वर कौन कौन से देखता है और वो खरीदता है या नहीं, और दूसरी कि फेडोर सिगेव के मन में क्या विचार आते रहते हैं। सो फ्रेंड्स, I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ Share भी कीजिए। और अगर आप नए हैं मेरे YouTube Channel पे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। अगर आपके कुछ कमेंट्स है, सजेशंस है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.